हेलो दोस्तों, आज हम बनाएंगे Punjabi Chicken Gravy. बहुत आसान है इसे बनाने में, खाने में बेहद स्वादिष्ट होता है। यहाँ पर मैंने 700 ग्राम chicken लिया है, इसे हम Marinate करेंगे। यहाँ पर मैंने डाला वन फोर चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच नमक। साथ ही हम डालेंगे चार बड़ा चम्मच दही। हमें chicken को 15 से 20 मिनट के लिए Marinate होने के लिए रखना है। अब हम इसे बहुत अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये मैंने इसे मिक्स कर लिया है। अब हम इसे रख देंगे। यहाँ पर मैंने कढ़ाई में एक चम्मच तेल गरम कर लिया है। इसमें मैंने डाले कुछ खड़े मसाले, जिसमें खड़ी लाल मिर्च, कुछ लौंग, कुछ काली मिर्च, एक हरी इलायची और एक दालचीनी डाली हुई है। साथ ही डाला हुआ है ये प्याज स्लाइस में कटा हुआ, दो मीडियम साइज़ के प्याज डाल लिए हैं। इसके साथ ही अब जाएगा इसमें आधा चम्मच अदरक का पेस्ट, आधा चम्मच लहसुन का पेस्ट और प्याज को हमें दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेना है। इधर आप देख सकते हैं प्याज पक चुका है। अब हम गैस को ऑफ करके इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इसे मैंने मिक्सी में निकाल लिया है। अब हम इसका पेस्ट बना के तैयार करेंगे। इधर आप देख सकते हैं हमने इसका पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने कढ़ाई में दो बड़ा चम्मच तेल डाल लिया है। तेल के गर्म होते ही जो प्याज का पेस्ट हमने बना के तैयार किया है उसे इसमें डाल लेंगे और दो से तीन मिनट के लिए हम मीडियम लो हीट पर इसे पकाएंगे। इधर प्याज हमारा बहुत अच्छे तरीके से पक चुका है। अब मैंने इसमें डाले हैं दो मीडियम साइज़ के टमाटर, जिसका मैंने पेस्ट बना के तैयार कर लिया है और टमाटर को भी हमें दो मिनट के लिए ऐसे चलाते हुए पकाना है। ये टमाटर पक चुका है। अब मैं इसमें डालूंगी एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और वन फोर चम्मच हल्दी पाउडर। और मसाले को हमें मीडियम लो हीट पर लगातार चलाते हुए भूनना है, यानी कि तब तक पकाएं मसाले को जब तक कि इसमें से तेल सेपरेट ना होने लगे। लगातार चलाने से मसाला जो पकता है इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इधर आप देख सकते हैं मसाला पक चुका है, तेल इसमें से सेपरेट हो चुका है। अब मैं हम इसमें डालेंगे Marinate किया हुआ chicken. यहाँ पर हम chicken को हाई फ्लेम पे पाँच मिनट के लिए भूनेंगे। लगातार चलाते हुए, मिक्स करते हुए हम इसे भूनेंगे।
इस तरीके से भूनने से भी chicken का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अब हम इसे मीडियम लो हीट पर फिर से पाँच मिनट के लिए भूनेंगे लगातार चलाते हुए। अब हम इसे ढक के पाँच मिनट के लिए थोड़ा पकने देंगे। पाँच मिनट के बाद मैं ढक्कन उठाऊँगी। इधर आप देख सकते हैं chicken में जितना भी पानी है उसने छोड़ दिया है। अब हम इसके हिसाब से इसमें पानी को आगे कम ज़्यादा कर सकते हैं। ढक के पकाने से ये फ़ायदा होता है। फिर से हम इसे दो मिनट के लिए ऐसे लगातार चलाते हुए और भूनेंगे। ये हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे पानी। यहाँ पर मैं डेढ़ गिलास के आसपास पानी डाल रही हूँ। आपको जितना पानी की ज़रूरत है उस हिसाब से आप पानी ऐड कर सकते हैं। मिला लेंगे इसे। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। नमक स्वाद के हिसाब से डालें और ध्यान रखें कि Marinate होते वक्त भी हमने इसमें नमक ऐड किया है। मिक्स करके हम इसे 15 मिनट के लिए ढक के पकाएँगे और गैस का फ्लेम लो मीडियम रखेंगे। 15 मिनट के बाद हम इसे चेक कर लेंगे। 15 मिनट इनफ होते हैं इसे पकने के लिए, बहुत आसानी से पक जाता है 15 मिनट में, क्योंकि पहले भी हमने इसे पकाया है भूनते वक्त। अब हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और साथ ही कसूरी मेथी। ऐसे हाथों से क्रश करते हुए इसे डाल लेंगे, इससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और इसे मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसे पाँच मिनट के लिए ढक के रखेंगे, उसके बाद सर्व करेंगे, क्योंकि ढक के रखने से इसकी ग्रेवी और थिक हो जाएगी। इधर आप देख सकते हैं ये chicken पंजाबी हमारा बनके तैयार हुआ है ग्रेवी के साथ, बहुत टेस्टी बना है। अगर आपको पसंद आया हो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।